नवादा में किशोर को सीने में मारी गई गोली सदर अस्पताल में चल रहा इलाज वीडियो अगर अच्छा लगे तो से अपने दोस्तों के साथ सेयर करें सहर और गाउं की खास ख़बर तथा प्रेरग कथाओं के लिए आप निरंतर हमारे चैनल पर बने रहें धन्यवाद नवादा शहर के गोपाल नगर मोहले के एक किशोर को सीने में गोली मारी गई है घटना बुद्धवार सुबह प्रखंड परिसर के पास की है गंभी रूप से घायल किशोर को इलाज के लिए सदर अस्पताल में दाखिल कराया गया है सूचना के बाद पुलिस मामले की जा सका वैसे ये बात भी सामने आ रही है कि जक्मी और हमलावर आपस में दोस्त हैं इस बीच सदर अस्पताल पहुंचे एस्टीपियों ने परिजनों से मिल जानकारी के आधार पर बताया कि हमलावर परोस कही है फिलहल पीरित किशोर खत्रे से बाहर है उन्होंने कहा कि गहतना ने शहरवासियों को परेशानी में दाल दिया है दो दिनों पूर दीरों वनार्वी गंज में गोही बारी की घटना अगुई थी जिले के अलग अलग हिस्से में आए दिन गोही बारी की घटना से विधी व्यवस्था पर गंबीर सवाल खड़ा हो गया है अश्चा को पूंटी में था हुब इसी ने उसी का साथी जो है वह भी करीब 15 साल के बताये जा रहा उसके दौरा बोले मार दिया गिया अभी इलाज में है अब है ड़्यक्तर ने बताया कि भी खत्रे से बाहर है क्यों नहीं पतार्यान के बिस्क अभी जश्ट पूर। गोड़े मार लिए के लिए मारा वोटे तुमको ना कुछ भूपते हुआ एक भूपते हुआ कुछ गूमर लिए कहां पर ऑगड़नाई दूनको पर गड़नाई क्या अलाम हो तुमारा प्रेम कुमार जहर और गाओं की खास खावों के लिए किल्किया चैनल को लाइक और सब्क्राइब करना ना भूले